हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और जल्दी से यहाँ पर मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ, BEO Mains के जो लोग एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, प्रिपेयर कर रहे हैं, आ, कुछ कन्फ्यूज़न हो रहा है बच्चों को, इसलिए मुझे ये वीडियो यहाँ पर बनाना पड़ रहा है। आ, बाकी तो कुछ खास विशेष दिक्कत वाली बात नहीं है। सभी लोग बड़े परेशान थे कि सर मेंस का फॉर्म कब भरा जाएगा। छः दिसंबर को इसका पेपर होना है, सबको मालूम है। और इसके फॉर्म को भरने के लिए सबसे पहले तो ये आयोग की हमने वेबसाइट खोली है, U P triple S C U P P S C dot U P dot N I C dot in. और इसमें नोटिस में जब जाएंगे आप तो नोटिस में आप देखोगे सेकंड नंबर पर block notice regarding advertisement number this block education officer, इस पर आप क्लिक करोगे तो ये नोटिस आपके सामने ही मैं ओपन कर रहा हूँ। और इसको ध्यान से थोड़ा सा पढ़ना है और इसमें लिखी गई चीज़ों को थोड़ा सा मतलब अच्छे तरीके से आपको ध्यान रखना चाहिए कि इसमें क्या कहा जा रहा है। तो सबसे पहले तो इसमें अगर देखा जाए तो कैसे फॉर्म फिल करना है, उसने कहा है कि वेबसाइट में आपको जाना है। वेबसाइट यही जो मैंने आपको ओपन करी है, फिर उसके होम पेज पे जाना है और होम पेज पे जो पेज ये ओपन किया था ये होम पेज ही है, जो सामने आपके पेज दिख रहा है ये होम पेज है, ठीक है। कोई परेशान ना हो कि सर होम पेज कौन सा है। तो होम पेज में जा करके कैंडिडेट सेगमेंट में जब आप जाएंगे तो वहां पर fill online details for block education officer mains two thousand nineteen पर क्लिक करना है। और ये कहाँ पर है ये भी आपको यहाँ पर मैं दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है फिल ऑनलाइन डिटेल्स, पहला वाला कॉलम जो आप देख रहे हैं फिल ऑनलाइन डिटेल्स, ठीक है, for advertisement number A four E one oblique two thousand nineteen block education officer mains two thousand nineteen exam. तो इसी पर क्लिक करना है, यही चीज़ यहाँ पर कही जा रही है। पहला काम तो आपको ये करना है। इसके बाद जब आप इसे ओपन करेंगे, जब इस फॉर्म को ओपन करेंगे क्लिक करके, तो अपनी जो भी आवश्यक सूचनाएं हैं उसको भरना है। और यहाँ पर कहा गया है कि इस पर क्लिक करके आवश्यक सूचनाएं ऑनलाइन फॉर्मेट पर भरनी होगी। ऑनलाइन फॉर्मेट भरने से पूर्व सैंपल स्नैपशॉट के आधार पर पूरी प्रक्रिया की जानकारी प्राप्त कर लेने के उपरांत ऑनलाइन फॉर्मेट भरें। सर्वप्रथम रजिस्ट्रेशन नंबर, फिर बेसिक डिटेल दें और फिर निर्देशों का भली भांति पालन करें। तो ज़रा यहाँ पर आ जाते हैं वापस और इसको ज़रा खोलते हैं, ओपन करते हैं इसको। देखिए यहाँ पर मैं आपके सामने पोर्टल यहाँ पर ओपन कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर बेसिक डिटेल आपसे मांग रहा है, तो ये कह रहा है कि इन्हीं बेसिक डिटेल्स को आप यहाँ पर फिल कर दीजिए, जैसे रजिस्ट्रेशन नंबर है, डेट ऑफ बर्थ है, जेंडर है, यू पी से बिलोंग कर रहे हैं या नहीं बिलोंग कर रहे हैं, कैटेगरी है, और फिर ये एक सिक्योरिटी कोड है। इसको करने के बाद आप वैलिडेट करिएगा और वैलिडेट करके आपका जो फॉर्म है आपके सामने ओपन हो जाएगा, राइट। आपका जो फॉर्म है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा।
तो उसमें जो जरूरी चीजें हैं उसको ध्यान से भरिएगा। मुद्दे की बात यहाँ पर यह है कि तीन यहाँ पर आपको अगर देखा जाए तो तीन यहाँ पर सेंटर्स की बात करी जा रही है और वो तीन सेंटर हैं प्रयागराज, लखनऊ और गाजियाबाद। ठीक है, प्रयागराज, लखनऊ और गाजियाबाद, तो ध्यान रखना है प्रयागराज है, ठीक है, दूसरा आपका लखनऊ है और तीसरा आपका कौन सा है, गाजियाबाद। ठीक है, ये तीन आपको ध्यान रखने हैं, इस चीज का ध्यान रखेंगे सभी लोग। क्लियर, इस चीज का सभी लोग ध्यान रखेंगे, प्रयागराज, लखनऊ और गाजियाबाद, ये तीन सेंटर में आपके पास में जो पड़े उस पे आप टिक करिए, क्लिक करिए और उसके बाद जो है आप फॉर्म भरिएगा ध्यान से। ये नहीं कि आपके पास में लखनऊ पर भर रहा था और आपने गलती से इलाहाबाद भर दिया, चेंजेस नहीं होंगे, ध्यान रखना है। और उसके बाद आपका पेमेंट का ऑप्शन आएगा आगे, जो भी सब सारी जानकारी आप भरोगे उसका आपको पेमेंट करना होगा यहाँ पर। ठीक है, तो बाकी सारी प्रक्रिया बिल्कुल ईजी है, कुछ भी खास कठिन नहीं है, आप उसके लिए परेशान ना हो। लास्ट में देखिए यहाँ पर एक पॉइंट लिखा हुआ है, ऑनलाइन भरे गए फॉर्म यानी आवेदन पत्र को मुद्रित करके उसके साथ समस्त संलग्नों प्रत्येक वर्ष की अंक तालिकाओं, ध्यान दीजिए, अंक तालिकाओं, उपाधियों एवं अन्य सभी दावों से संबंधित प्रमाण पत्रों की स्वप्रमाणित प्रतियां सहित एक लिफाफे में भरकर उक्त लिफाफे पर मुद्रित पता पर्ची चस्पा करके तेईस दस दो हज़ार बीस शाम पांच बजे तक पहुंचा दी, तेईस ग्यारह दो हज़ार बीस शाम पांच बजे तक पहुंचा दीजिए। पता लिखा हुआ है इसमें, किसके लिए लिखना है, पूर्व इससे पहले पहुंचा देनी है, कहां पे पहुंचाना है ये पता इसमें आपको लिखा हुआ है, पता अंडरलाइन कर दे रहा हूं मैं पूरा का पूरा यहां पर। पता है सचिव उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, परीक्षा अनुभाग छह, जिस तरह से लिखा है बिल्कुल इसी तरीके से आपको लिखना है और ये लिखना है यहां तक। और रजिस्टर्ड डाक से डाक से भेजिएगा, किसी और डाक से या कुरियर वगैरह नहीं करना है आपको, रजिस्टर्ड डाक से जाकर के भेजना है। ठीक है, या फिर आप व्यक्तिगत रूप से आयोग की गेट संख्या तीन पर जाकर के डाक अनुभाग के काउंटर, पूछताछ काउंटर पर उसको उपलब्ध करा सकते हैं और वहां से रिसीविंग भी ले लीजिएगा, रिसीविंग जरूर ले लीजिएगा। ठीक है, तो क्या करना है आपको, सबसे पहले ऑनलाइन फॉर्म फिल करना है और उसके बाद अपने जो भी संबंधित डेटा हैं, जितनी भी उपाधियां वगैरह हैं, वो सब सेल्फ अटेस्टेड करके आपको भेजनी है। तो एक तो फॉर्म फिल करना है ऑनलाइन, then after आपको उसका प्रिंट आउट निकालना है और प्रिंट आउट निकाल करके उसके साथ में अपने सारे डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं। किसी ने मुझसे पूछा था सर ओरिजिनल भेजना है या फोटोकॉपी, तो भैया फोटोकॉपी हर जगह भेजी जाती है, कहीं पर भी ओरिजिनल नहीं भेजी जाती है।
इसके अतिरिक्त आरक्षण के दावे से संबंधित जो भी आपके पास में प्रमाण पत्र हैं उसको भी विधिवत रूप से बनवाइएगा। ई सी एस वगैरह के जो भी जिसके भी जो भी सर्टिफिकेट हैं वो बनवा करके कायदे से लगाइएगा। जैसा आयोग ने कहा है वैसा पालन करिएगा, बाद में परेशान हो जाएंगे नहीं तो आप। इसमें कुछ भी और ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। इस तरीके से आप फॉर्म फिल करिए। ईश्वर करे कि आप मेंस में सेलेक्ट हो, इसी आशा के साथ, इसी दुआओं के साथ, इसी मनोकामनाओं के साथ आपको हम मेंस की तैयारी के लिए शुभकामनाएं देते हैं। और जो भी तैयारी मेंस की है, देखिए एक तरीके से निःशुल्क तैयारी हमारे प्लेटफॉर्म पे भी चल रही है, आप वहां पर भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you, जय हिंद।